नमस्ते फ्रेंड्स, मेरा नाम डॉक्टर कीरती है, मैं एक सेक्शुल डिसॉर्डर स्पेशनलिस्ट हो, साथी साथ एक साइक आटरिस्ट हो आज हम डिसकस करेंगे कि सेक्स का नॉर्मल टाइम कितना रहता है तो दोस्तों, जाधा तर मर्द दुखी इसलिए होते हैं कि उनका सेक्स टाइम बहुत कम रहता है लेकिन सबसे मेजर इशु ये बात होती है कि उनको पता ही नहीं है कि सेक्स का नॉर्मल टाइम क्या है बहुत सारे देशों में एक रिसर्च हुआ था, जहां पर बहुत सारे कंट्रीग के मर्दों को लिया गया था और उनका आवरेज सेक्स का रेज क्या था तो रेज होता है कितने से कितने समय तक सेक्स कर सकते हो और आवरेज निकाला गया तो वो हुआ 2 मिनिट से लेकर 10 मिनिट के बीच दूसरा चीज है कि average sex time क्या है तो average sex time पाया गया है 5.4 मिनिट जो कि 5.4 मिनिट से और ये सिर्फ भारत का average नहीं है पूरा दुनिया भर में जितने सारे मर्द लग है उन सब को लेकर ये चीज बनाया गया अब हमारा जो timing रहता है कब उसे शीगरपतन बूला जाता है तो देखिए शीगरपतन American Association of Psychiatry है उन लोगोंने निर्धारित किया है कि अगर एक मिनिट से कम आपका link को योनी में प्रवेश करने के बाद का timing के अंदर sex खतम हो जाता है तब ही जाकर उसे premature ejaculation या शीगरपतन बूला जाता है और मोटा मोटी अगर देखो तो एक से दो मिनिट के अंदर अगर आपका discharge हो जाता है तब ही जाकर हम clinicians उसे शीगरपतन या premature ejaculation मानते और सबसे कम time और सबसे जादा time क्या होता है तो जादा time में research में पाया गया है कि 40-50 मिनिट तक लोग sex कर पाते है और minimum time में ये देखा गया है कि link को योनी में insert करने से पहले ही लोगों का discharge हो जाता है तो वो भी है लेकिन ये extreme से तो average sex time दो से लेकर 10 मिनिट के बीच में अब आती है बात कि ये जो चीजे होती है इन चीजों को बैतर कर सकते हैं हम या नहीं कर सकते हैं तो देखिए इसके लिए आपका capacity बढ़ाना ज़रूरी रहता है और capacity बढ़ाने के लिए आजके date में बहुत अच्छे medicines है जो नहीं सिर्फ इरेक्षन लाते हैं पर इरेक्षन लाने के बाद इरेक्षन पो maintain भी करते हैं जिससे कि आपका sex का timing ये average range के अंदर आ सकता है जो की 2 से 10 मिनिट के अंदर है और बहुत सारे लोग क्या होते हैं न वो porn देखते हैं या फिर जो भार videos मिलते हैं उनको देखकर सोचते हैं कि वहाँ पर एक मर्द 30 मिनिट से 1 गंटे तक sex करता हैं तो हमारा भी sex का timing उतना होना चाहिए तो देखी दोस्तों ये जो भी चीज़े movies में दिखाता हैं ये कालपनिक है बहुत सारे retakes, बहुत सारे takes लेने के बाद ये चीज़ वो लोग करते हैं बहुत सारे videos को जोडते हैं तो इन चीज़ों को देखकर ये please मत सोचना कि आपका sex का timing एक गंटा चलना चाहिए देड़ गंटा चलना चाहिए तो वो चीज़े कालपनिक है तो तीन चीज़े हमेशा याद रखनी है कि sex का normal time का range होता है दो से लेकर 10 minute और average sex time क्या माना जाता है वो है 5-10 अमलग 4 या फिर 5.4 minutes और तीसरा चीज़ है 1-2 minute के अंदर अगर आपका sex करते हुए discharge हो जाता है तब उससे premature ejaculation बोला जाता है अगर लोग हमारे पास आते हैं और पूछते हैं कि सर मैं कल sex करने गया था और एक बार में मेरा discharge एक मिनिट के अंदर हो गया लेकिन उसके बाद हमेशा से sex का timing नॉर्मल रहा है 5 मिनिट के आसपास तो देखिए आपका एक बार discharge अगर कम समय में हो जाता है उसको शिगरपतन नहीं बोलते हैं अटलीस्ट 6 माईने भर लगातार होना चाहिए और 75% टाइम्स जब आप sex करते हो उस समय पे आपका sex का timing कम होना चाहिए तब ही जाकर हम उसे शिगरपतन मानते